Hello everyone, welcome back to Medicolozy Nursing Services. आप सभी साथियों का आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services में फिर से स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं MP CHO के एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग। बहुत सारे बच्चों के एडमिट कार्ड यहाँ पे डाउनलोड नहीं हो पा रहे हैं, तो ये वीडियो उन्हीं बच्चों के लिए खासकर रहने वाला है जिन बच्चों को डाउनलोड करने में प्रॉब्लम आ रही है। तो मैं कंप्लीट वीडियो के माध्यम से आपको बताने वाला हूँ कि आप अपने मोबाइल फ़ोन से ही अपना एडमिट कार्ड कैसे डाउनलोड कर सकते हैं। यदि आपको एप्लीकेशन नंबर नहीं पता है तो कैसे एप्लीकेशन नंबर को आप फाइंड आउट कर सकते हैं और एडमिट कार्ड को डाउनलोड करते समय किन किन बातों का ध्यान में रखना है, नहीं तो आप एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे, अकाउंट आपका ब्लॉक हो जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। सबसे पहले हम बात करेंगे कि आपको एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने के लिए कौन सी ऑफिशियली वेबसाइट को विजिट करना है। तो आपके सामने स्क्रीन पे एक इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा आईफोन करके, आपको सिंपल सा इसको ओपन करना है और जैसे ही फ्रेंड्स आप इस पर क्लिक करेंगे तो ये सीधा आपको वहाँ पे पहुँचा देगा जहाँ से आप सभी लोगों ने MP CHO के फॉर्म को फिल किया था। ये ऑफिशियली वेबसाइट है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, इसको वहाँ से आप जिसको देख के इसको ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। ये ऑफिशियली वेबसाइट का लिंक आपको Medicolozy Nursing Services के टेलीग्राम, व्हाट्सअप ग्रुप और इंस्टाग्राम सभी पे मिल जाएगा, तो वहाँ से भी आप इसको देख के विजिट कर सकते हो, ठीक है। तो जिन बच्चों को एडमिट कार्ड में प्रॉब्लम हो रही है वो बिल्कुल अच्छे से वीडियो को देखिएगा और अपने फ्रेंड सर्कल में ज़रूर शेयर कर दीजिएगा, नहीं तो यदि बार बार आप ट्राई करोगे गलत चीज़ों को तो आपका हो सकता है अकाउंट भी ब्लॉक हो जाए, ठीक है। तो सबसे पहले यहाँ पे देखिएगा, सभी बच्चों को पता चल गया कि एडमिट कार्ड आ गया है, तो बी ऑल पे क्लिक करेंगे तो सिंपल सा जैसा आप इसको स्क्रॉल करते हैं फ्रेंड्स तो आपके सामने एक न्यू इंटरफेस ओपन होके आ जाता है, जैसा आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा हो, ठीक है। एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग है तो यहाँ पे आपको क्लिक करना पड़ेगा, ठीक है। तो जैसे ही आप यहाँ पे क्लिक कर देते हैं तो फिर आपसे ये कैंडिडेट लॉगिन पूछेगा और आपसे डेट ऑफ बर्थ पूछेगा, ठीक है। स्टार्टिंग में ही आपको देख लेना है, recruitment exam of certificate in the community health and the community health officer post for NHM Bhopal, ठीक है। यहाँ के लिए ये पोस्ट जनरेट हुई थी, ठीक है। अब यहाँ पे ही बच्चों को ध्यान में देना है और जिन बच्चों का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पा रहा है वो लोग बच्चे यहीं पे गलती कर रहे हैं, ठीक है। गलती उनसे कहाँ हो रही है तो गलती मैं उनको बता देता हूँ कि देखो, एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के लिए आपको यहाँ पे एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। अब आपके फॉर्म में क्या है स्टूडेंट्स, एक आईडी नंबर भी है और एक एप्लीकेशन नंबर है। तो जो बच्चे का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो रहा है वो क्या कर रहे हैं कि यहाँ पे क्या कर रहे हैं कि अपना आईडी नंबर पुट कर रहे हैं, ठीक है। उनको नहीं पता है कि एप्लीकेशन नंबर क्या है और आईडी नंबर क्या है, ठीक है। तो मैं अभी आपको जिस जो भी आपने ऑनलाइन फॉर्म फिल किया है, जहाँ से भी ऑनलाइन फॉर्म फिल किया है, मैं वहाँ पे सीधा ही आपको लेके चलता हूँ कि वो एप्लीकेशन नंबर क्या होता है, ठीक है।
सो फ्रेंड्स, जैसे ही आप इसकी आईडी को लॉगिन करोगे तो यदि आपको एप्लीकेशन नंबर नहीं पता है तो मैं ये भी बता देता हूँ कि आपको आपका एप्लीकेशन नंबर कहाँ से मिलेगा। तो माई फील्ड एप्लीकेशन फॉर्म पे और रिसिप्ट पर आपको क्या करना पड़ेगा स्टूडेंट्स, क्लिक करना पड़ेगा। Then यहाँ पे आपसे डिपार्टमेंट पूछेगा तो आपको एनएचएम अपना डिपार्टमेंट यहाँ पे सिलेक्ट करके यहाँ पे आपको पुट करना पड़ेगा, ठीक है। एमपी एनएचएम और नेशनल हेल्थ मिशन के नाम से यहाँ पे आपको चीज़ें देखने को मिलेगी, तो वही चीज़ें यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। जैसे यहाँ पे स्क्रीन पे आ गया है, ये आपको यहाँ पे पुट करना पड़ेगा। फिर नीचे जाओगे तो एग्ज़ाम सेलेक्ट करना पड़ेगा, ठीक है। तो एग्ज़ाम में आपको बहुत सारे ऑप्शंस देखने को मिलेंगे, बट आपको 136 नंबर वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसा आपको स्क्रीन पे मैं हाईलाइट करके दिखा देता हूँ, recruitment for the community health officer C H O and the certificate in the community, ठीक है। तो इसमें हम क्लिक करते हैं और साथ ही फिर मैं आपको बताऊँगा कि आपको आपका एप्लीकेशन नंबर कैसे मिल सकता है, ठीक है। तो एप्लीकेशन नंबर देखिए यहाँ पे भी जनरेट हो चुका है, ठीक है। यदि आपने नहीं देखा है तो यहाँ पे देख लीजिएगा, आपका एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे क्या हो गया है, जनरेट हो गया, ठीक है। तो जनरेट हो गया। आप यदि किसी को पता लगना है कि आपने फॉर्म फिल करवाया है और रिसिप्ट में आप कैसे देख पाओगे, तो रिसिप्ट में देखने के लिए आपका जो एप्लीकेशन नंबर है वो यहाँ पे आपको देखने को मिलेगा, ठीक है। जैसा आपको दिखाई दे रहा होगा स्क्रीन पे, ठीक है, दिख रहा होगा, यहाँ से आपका देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे आपका पेमेंट डिटेल्स है, ठीक है, सब कुछ जानकारी यहाँ पे मेंशन की हुई है, ठीक है। तो ये जानकारी आपको आपको एप्लीकेशन नंबर को देखने में बहुत काम आने वाली है, ठीक है। तो I hope आपके लिए ये चीज़ें समझ में आ गई होगी, ठीक है। तो अब आगे हम बढ़ते हैं कि भाई आपको यहाँ पे पुट कैसे करना होगा, कौन-कौन सी चीज़ें यहाँ पे पुट करना पड़ेगी। तो हम सीधा चलते हैं हमारे लॉगिन आईडी पे, ठीक है। तो जैसे ही आप अपने लॉगिन आईडी पे जाओगे तो यहाँ पे आपको कैंडिडेट के लिए वही एप्लीकेशन नंबर यहाँ पे डालना पड़ेगा, ठीक है। तो ये तो हो गई एक गलती जो बच्चे हमेशा कर रहे हैं कि वो एप्लीकेशन नंबर में आईडी नंबर डाल रहे हैं, जिसकी वजह से उनका एडमिट कार्ड यहाँ पे डाउनलोड नहीं हो रहा है, ठीक है। और सेकंड थिंग क्या है कि यहाँ पे डेट ऑफ बर्थ पूछा गया है, ठीक है। तो हमेशा ही बच्चे क्या करते हैं, कुछ ऑब्लिक लगाते हैं, कुछ डेज लगाते हैं, तब जाके अपना डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे लिखते हैं। मान लीजिए किसी का डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे one, one and nine nine seven है, ठीक है, one one nine nine seven है, ठीक है। तो यहाँ पे पुट करने के लिए आपको क्या करना होगा स्टूडेंट्स, इस प्रकार का कोई भी ऑब्लिक नहीं लगाना है, ठीक है। आपको सिंपल सा यहाँ पे रखना है, ठीक है, इस प्रकार से वन नाइन नाइन सेवन, ठीक है। कोई भी स्पेस नहीं देना है, कोई भी स्पेशल कैरेक्टर यूज़ नहीं करना है, तब जाके आपका यहाँ पे चीज़ें क्लियर हो जाएगी, ठीक है। नेक्स्ट चीज़ क्या है कि आपको कैप्चा भी बहुत अच्छे से डालना है, ठीक है। यहाँ पे कैप्चा में कभी-कभी स्मॉल लेटर होता है तो कभी-कभी कैपिटल लेटर भी यहाँ पे देखने को मिल जाता है, ठीक है। तो ये चीज़ें भी ध्यान रखना, ठीक है। और स्टूडेंट्स एक बात ध्यान रखिएगा कि यदि आप मान के चलिए कि आप 25 अटेम्प्ट हैं आपके पास, 25 अटेम्प्ट में आप यदि क्लियर नहीं कर पा रहे हो, बार-बार गलत आईडी पासवर्ड डालोगे तो आप लोग एग्ज़ाम नहीं दे पाओगे, क्योंकि आपका एडमिट कार्ड यहाँ पे ब्लॉक कर दिया जाएगा और आपका एडमिट कार्ड यहाँ पे फिर कभी डाउनलोड नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें आप समझ लीजिएगा।
तो आपके लिए अच्छा होगा। बार बार एडमिट कार्ड पर रॉन्ग क्लिक मत कीजिएगा। किसी स्टूडेंट्स को प्रॉब्लम होती है तो वो Medicolozy Nursing Services से कांटेक्ट करके अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करवा सकता है, ठीक है। यदि आपको आपका एप्लीकेशन नंबर भी नहीं पता है, यदि आपको आपका पासवर्ड भी नहीं पता है, तो भी आप हमें Medicolozy Nursing Services से कांटेक्ट करके आपका आईडी नंबर, आपका पासवर्ड नंबर, आपका एडमिट कार्ड हमसे डाउनलोड करवा सकते हैं, ठीक है। बस ओनली क्या करना है, नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको नंबर मिलेगा, वहाँ से हमें कॉल या मैसेज कर सकते हैं, ठीक है। नंबर मैं आपको यहाँ पे भी बता देता हूँ, nine seven five four five seven three two nine two, ठीक है। ये Medicolozy Nursing Services का नर्सिंग ऑफिसर का नंबर आपको देखने को मिलेगा, यहाँ से आपको आपके एडमिट कार्ड यहाँ पे आप डाउनलोड करवा सकते हो, ठीक है। तो ये है हुई जानकारी आपके एडमिट कार्ड की, ठीक है। अब एडमिट कार्ड डाउनलोड करने के बाद आपको ये चीज़ें समझना पड़ेगी स्टूडेंट्स की एडमिट कार्ड कैसे देखना है, क्या-क्या बातों का ध्यान में रखना है एडमिट कार्ड का। तो चलिए बढ़ते हैं हम हमारे एडमिट कार्ड को, मैं यहाँ पर डाउनलोड करके बता देता हूँ आपको एडमिट कार्ड। सो फ्रेंड्स, आपकी स्क्रीन पे यहाँ पे एडमिट कार्ड डाउनलोड होके आ गया है। जैसा आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा, एमपी ऑनलाइन लिखा है, recruitment exam for the certificate in the community health officer और सीएचओ। देखो दोनों एग्जाम साथ ही होंगे, किसी का 29 तारीख को हो सकता है और किसी का 30 तारीख को यहाँ पे एग्जाम हो सकता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपका आपका नाम देख लेना है, आपका फादर नेम देख लेना है, मदर नेम देख लेना है, डेट ऑफ बर्थ अच्छे से देख लेना है, मैचेबल है या नहीं है, ठीक है। एप्लीकेशन देख लेना और यहाँ पे सिटी देख लेना है, ठीक है। आपका सिटी का सेंटर यहाँ पे देखने को मिलेगा और फिर आपका सिटी यहाँ पे देखने को मिल जाएगा, ठीक है। सिटी कहाँ पे देखने को मिल जाएगा, यहाँ पे आपको सिटी देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो ये चीज़ें ध्यान में रखिएगा। फिर एग्जामिनेशन डेट देख लीजिएगा कि कौन सी डेट को आपका एग्जाम होगा, 29 तारीख को होगा। फिर candidate according to your admit card, Jin candidate का हमने डाउनलोड करके दिया है उन लोगों का यहाँ पे दो बारह बजे से दो बजे के बीच में एग्ज़ाम हो जाएगा। तो गे, गे, गेट क्लोजिंग का ध्यान रखना है कि भाई गेट क्लोजिंग कब हो जाना है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ मैं बता रहा हूँ भाई, आपको एग्ज़ाम के लिए घर से एक या दो घंटे पहले ही यहाँ पे निकलना पड़ेगा, ठीक है। एग्ज़ाम से, क्योंकि हो सकता है आप गाड़ी से जा रहे हो, बाइक से जा रहे हो, कुछ भी चीज़ें पंक्चर वगैरह हो सकता है, कुछ अनहोनी हो सकती है, तो बिल्कुल उससे पहले ही जाइए ताकि आपके पास कुछ प्रॉब्लम हो तो भी आप क्या कर पाओ, वहाँ पे अच्छे टाइमली वहाँ पे रीच कर पाओ, ठीक है। सडनली जाओगे तो माइंड भी वर्क नहीं करेगा और अच्छे से पहले पहुँच जाओगे तो आप बिल्कुल एक शांत स्वभाव में रहोगे और अच्छे से आपको एग्ज़ाम को अटेंड कर पाओगे, ठीक है। तो इन बातों का ध्यान में रखना, ठीक है। एडमिट कार्ड का प्रिंट आप कलर भी लेके जा सकते हो एज your wish, ठीक है, या फिर आप इसको ब्लैक एंड वाइट भी लेके जा सकते हो, ठीक है। ध्यान रखना है, सबसे जो वैलिड आईडी प्रूफ होगा आपके पास आपका आधार कार्ड होगा, ठीक है। आधार कार्ड क्यों होगा, क्योंकि आपका जब फॉर्म फिल किया था तो मोस्टली ऑफ द स्टूडेंट्स ने क्या किया था, आधार कार्ड दिया था, ठीक है। बट इन केस आपके पास आधार कार्ड नहीं है तो आपके पास passport size photo, PAN card, driving licence, central government का ID, students ID, national ID, UI ID, tenth twelfth का मार्कशीट, ये सारी चीज़ें आप कैरी करके लेके जा सकते हो, ठीक है भाई। और साथ ही साथ क्या करना है कि आपको एक्स्ट्रा में कुछ चीज़ें लेके नहीं जाना है एग्ज़ाम देने के लिए, ये बातों का ध्यान रखने, कहीं कहीं पे व्यवस्था होती है, कहीं कहीं पे व्यवस्था नहीं होती, ठीक है। तो इन सब चीज़ों का आपको ध्यान में रखना है, ठीक है।
जब आप एडमिट कार्ड को डाउनलोड करने जाओगे तो आपसे पहले सेंटर का नाम बता देगा आपका, फिर एक ऑप्शन दिखेगा एडमिट कार्ड का, तो उस ऑप्शन पे आप क्लिक करोगे तो आप क्या कर सकते हो, अपने एडमिट कार्ड को यहाँ पे डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है। तो आई थिंक आपको ये वीडियो समझ में आया होगा स्टूडेंट्स। फिर भी किसी भी बच्चे को कुछ भी डाउट्स होता है तो वो Medicolozy Nursing Services से कॉन्टेक्ट करके अपने एडमिट कार्ड को क्या करवा सकता है, डाउनलोड करवा सकता है। और सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है कि यदि आप एक सी एच ओ का एग्ज़ाम देने जा रहे हो तो यदि आपको पहले नहीं पता है कि भाई आपको कैसे क्वेश्चन आते हैं, तो बिल्कुल आप हमसे अपने क्वेश्चन पेपर को यहाँ से ले सकते हो। MP CHO के सारे क्वेश्चन पेपर आपको मिल जाएंगे और बिफोर एग्जाम आपको MP CHO के क्वेश्चन पेपर को देखना बहुत ज़रूरी है। और साथ ही साथ में मैं कुछ गोल्डन पॉइंट से सी एच ओ के क्वेश्चन पेपर के साथ ही फ्री में दे दूंगा, तो बस ओनली क्वेश्चन पेपर आपके लिए चार्जेबल रहेंगे, ठीक है। तो आई थिंक आपको ग-, सी एच ओ के रिगार्डिंग और भी गोल्डन से गोल्डन जो पीडीएफ फॉर्म में जो नोट्स वगैरह होंगे वो सब कुछ मैं प्रोवाइड करवा दूंगा, ठीक है। तो thank you so much guys, keep watching us, keep supporting us. और ये वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को पहुंचा दीजिएगा। जो भी बच्चे एडमिट कार्ड के रिगार्डिंग अपने अकाउंट्स में प्रॉब्लम हो रहा है, जिन बच्चों को एडमिट कार्ड निकालने में दिक्कत हो रहा है, तो वो ये वीडियो देख के अपने अकाउंट का, अ, अ, एडमिट कार्ड को यहाँ पर डाउनलोड कर सकता है, ठीक है। यदि नहीं हो रहा है तो फिर भी वो हमसे कॉन्टैक्ट करके अपने एडमिट कार्ड को डाउनलोड करवा सकता है, ठीक है। तो thank you so much guys, keep watching us, keep supporting us. हम मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ। mp CHO का हर एक अपडेट आपको Medicolozy Nursing Services प्रोवाइड करवाते हैं, तो चैनल पे बने रहिए और वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा बच्चों को शेयर कर दीजिएगा। और वेरी इंपॉर्टेंट थिंग ये है कि एम्स, ई एस आई सी और यू पी एम एस का फॉर्म के लिए किसी भी बच्चे को भरवाना है, क्योंकि नर्सिंग ऑफिसर द्वारा यदि आपका फॉर्म फिल किया जाता है तो वो एक वैलिड और बहुत अच्छी तरीके से फॉर्म को फिल किया जाता है, आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होता है। तो फॉर्म फिल करवाने के लिए हमसे कॉन्टेक्ट कीजिए, हम आपका फॉर्म घर बैठे फिल कर दिया जाएगा। तो आई होप आपको भी चीज़ें समझ में आ गई होगी। हम मिलेंगे नेक्स्ट अपडेट के साथ, जब तक बने रहिए आपके अपने YouTube channel Medicolozy Nursing Services पे। Thank you so much guys.